Hello everyone, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Exam Academy पर। Exam Academy पर हम आप सभी के लिए भारत के डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटी से आए हुए teaching and non teaching post पर जो भी रिक्रूटमेंट रहता है उसका इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते रहते हैं। तो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं साधु रामचंद्र मुर्मू यूनिवर्सिटी, जो कि झारग्राम में इस्टेब्लिश्ड है, वेस्ट बंगाल इंडिया की एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, जहां से टीचिंग पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट निकल कर आए हुए हैं। हम इस VIDEO के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे कि यहाँ पर कौन-कौन से डिपार्टमेंट से रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं, फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबिलिटी यहाँ पर क्या रखी गई है, कौन सी कैटेगरीज के या फिर किस तरीके के कैंडिडेट्स फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और फॉर्म का जो लास्ट डेट है वो क्या रखा गया है। तो इन सभी चीज़ों को हम इस VIDEO में डिटेल्स में समझने का प्रयास करेंगे। तो VIDEO में आगे बढ़ने से पहले जिन लोगों ने चैनल को अभी तक हमारे सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस तरीके का जो भी फ्यूचर में अपडेट हमारे चैनल के माध्यम से आते रहते हैं वो आप लोगों तक समय पर पहुंचता रहे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो नोटिफिकेशन है 15 दिसंबर 2023 को रिलीज़ किया हुआ है, जिसमें इन्होंने नोटिस के माध्यम से आप लोगों को इन्फॉर्म किया हुआ है engagement of need based teaching personnel for Sidhu Ram Chandra Murmu University of Jharkhand. यहाँ पर रिक्वायर किया गया है emergent basis in Sidhu Ramchandra Murmu University Jhargram की इस यूनिवर्सिटी के लिए। तो आकस्मिक ये पोस्ट है जो निकल कर आया हुआ है वेस्ट बंगाल की इस यूनिवर्सिटी से, जिसके लिए आप लोगों को किसी तरीके का कोई फॉर्म अप्लाई नहीं करना है। सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को अपना एक सीवी बनाना है। सीवी में आप लोगों को अपना बायोडाटा, अपने बारे में चीज़ें मेंशन करनी है और साथ ही साथ जो क्वालिफिकेशन आपका है वो आप लोगों को उसमें मेंशन करके सारे एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स आपको अटैच करके इस ईमेल आईडी पर आप लोगों को सेंड कर देना है। 31 दिसंबर 2023 इसका लास्ट डेट रखा गया है, तो 31 दिसंबर से पहले आप फॉर्म को अप्लाई कर लें। यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन है वो UGC नॉर्म्स के अकॉर्डिंग ही रखा गया है। UGC ज़्यादातर UGC जो क्वालिफिकेशन रखता है वही क्वालिफिकेशन यहाँ पर भी अप्लाई होता है। पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स, कोर्स के लिए यहाँ पर आप लोगों से वैकेंसी मांगी गई है। जिन डिपार्टमेंट से वैकेंसी आई हुई है उसमें Bengali, English, geography, history, history in Santali medium, journalism and mass communication, Kurmali language and culture, library and information science, mathematics, music and performing art, nutrition and public health, philosophy in Santali medium, political science in Santali medium में यहाँ पर रिक्रूटमेंट मांगे गए हैं। कुछ यहाँ पर जो रिक्वायरमेंट है फॉर्म से रिलेटेड क्वालिफिकेशन का, उसमें वो ही कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने मिनिमम 55% मार्क्स के साथ <coughs> अपना मास्टर डिग्री क्वालिफाई किया हुआ है रिलेटेड सब्जेक्ट में। इसमें 5% का relaxation S C S T categories के कैंडिडेट को मिल जाएगा, उनको 55% मार्क्स के साथ रिलेटेड सब्जेक्ट में पास आउट होना ज़रूरी है। साथ ही साथ यहाँ पर आप लोगों को नेट या फिर सेट क्वालिफाई होना है फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। Candidate without NET SET form apply कर सकते हैं, लेकिन उनके पास PhD की डिग्री होनी ज़रूरी है। अगर आप लोगों के पास नेट सेट का सर्टिफिकेट नहीं है तो कम से कम आपके पास PhD की डिग्री होनी ज़रूरी है फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। तो यहाँ पर आप लोगों को अपना जो पूरा क्वालिफिकेशनल डॉक्यूमेंट्स है उसका एक पीडीएफ बनाकर बायोडाटा के साथ इनके ईमेल आईडी पर सेंड कर देना है। यहाँ पर जो सैलरी प्रोवाइड कराई जा रही है उसके ऊपर भी हम यहाँ देख सकते हैं, देख लेते हैं। तो प्रियोलरी यहाँ पर जो temporary and need basis this need basis course है जो इमरजेंट यहाँ पर रिलीज़ किया गया है, तो यहाँ परमानेंट पोस्ट से संबंधित कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं है, कोई गारंटी यूनिवर्सिटी की तरफ से नहीं दी जा रही है कि आगे आने वाले समय में इस पोस्ट को परमानेंट कर दिया जाएगा, लेकिन ये टेम्परेरी पोस्ट पर इन्होंने रिक्रूटमेंट मांगा हुआ है। इसके लिए इन्होंने यहाँ पर बता दिया है कि आप भविष्य में किसी तरीके से यूनिवर्सिटी के ऊपर क्लेम नहीं कर सकते हैं कि ये परमानेंट पोस्ट पर हमने कभी वैकेंसी मांगा हुआ है। तो ये टेम्परेरी पोस्ट पर रिक्रूटमेंट है। यहाँ पर जो सैलरी आपको प्रोवाइड कराई जाएगी पाँच सौ रुपये पर क्लास है। मैक्सिमम यहाँ पर बीस हज़ार रुपये पर मंथ आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। तो ये तो गाइस अगर आप इंटरेस्टेड हैं फॉर्म को अप्लाई करने के लिए वेस्ट बंगाल की इस यूनिवर्सिटी से, तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो मिलते हैं एक नए VIDEO में नए इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए thank you so much.